हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल primemed pharmacy में और आज हम बात करेंगे cypon syrup के बारे में। Cypon syrup जिसको भूख लगने वाले टॉनिक के नाम से भी जाना जाता है। Cypon syrup जिसको बनाती है जीनो कंपनी और इसका जो एमआरपी होता है वो होता है एक सौ तेरह रुपये, टू हंड्रेड एम एल की बोतल होती है। इस Cypon syrup के अंदर होता है साइप्रोहेप्टाडीन, साथ में होता है ट्राइकोलिन सिट्रेट और सोर्बिटोल। इस सिरप के अंदर ये तीन सॉल्ट अवेलेबल होते हैं। अगर आप वीडियो पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे मेरा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अब बात करेंगे Cypon syrup के अंदर अवेलेबल इन सॉल्ट का, इन कंपोजिशन का क्या काम होता है Cypon syrup में। Cypon syrup के अंदर जो सबसे पहला सॉल्ट होता है वो होता है साइप्रोहेप्टाडीन हाइड्रोक्लोराइड, जो एक एंटीहिस्टामिन होता है। किसी भी प्रकार की एलर्जिक कंडीशन है या आपको खारिश है, हर हल्का कोई मौसम की खराबी की वजह से आपको एलर्जी है, तो वहाँ पे काम आता है साइप्रोहेप्टाडीन हाइड्रोक्लोराइड। दूसरा Cypon syrup के अंदर अवेलेबल होता है ट्राइकोलिन सिट्रेट। ट्राइकोलिन सिट्रेट हमारे मेटाबॉलिज्म को अच्छा करता है, जिससे हमारा एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है और साथ के साथ हमें कंप्लीट न्यूट्रिशन मिलता है। Cypon syrup के अंदर तीसरा सॉल्ट होता है सॉर्बिटोल, जो डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा करता है, हमारा खाना पचाने में हेल्प करता है। ये सॉर्बिटोल का काम होता है। अब ये तीनों सॉल्ट मिलके Cypon syrup के अंदर एक कॉम्पोजिशन बनाते हैं, एक पूरा कंप्लीट पैकेज बनाते हैं। तो अगर ये साइप्रोहेप्टाडीन, सॉर्बिटोल और ट्राइकोलिन सिट्रेट तीनों मिल जाते हैं तो ये कैसे काम करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला जो साइप्रोहेप्टाडीन का फ़ायदा होता है वो होता है भूख बढ़ाने में। अगर आपको किसी कारण से भूख नहीं लगती, लॉस ऑफ एपेटाइट की प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे ये जो Cypon syrup है बहुत अच्छा वर्क करता है। अगर आपका भूख बढ़ती है तो आप ज़्यादा भोजन खाते हो और ज़्यादा भोजन खाते हो तो आपको कैलोरी बढ़ती है और आप ज़्यादा कैलोरी लेते हो तो आपका वज़न बढ़ता है। तो अगर आप Cypon syrup को लेते हो, आपकी भूख बढ़ती है, भूख बढ़ने से आपको कैलोरी ज़्यादा मिलती है, कैलोरी मिलने से आपको आपका वज़न बढ़ता है। तो इस प्रकार से Cypon syrup के लेने से आपका वज़न बढ़ेगा, भूख बढ़ेगी। दूसरा, अगर आप Cypon syrup को लेते हो तो Cypon syrup की वजह से अगर आपको किसी भी प्रकार का कब्ज या कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर होगी, क्योंकि इसके अंदर होता है सॉर्बिटोल। सॉर्बिटोल का काम होता है डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करना, आपके भोजन को अच्छी तरह से पचाना। अगर आपका खाया हुआ भोजन अच्छी तरह से पचेगा तो ये आपके किसी भी प्रकार के कॉन्स्टिपेशन को और कब्ज को दूर कर देगा। Cypon syrup का तीसरा काम होता है, अगर आपको किसी भी मौसम की एलर्जी है, आपको रेनाइटिस है, रनिंग नोज की प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे ये Cypon syrup बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि इसके अंदर होता है साइप्रोहेप्टाडीन हाइड्रोक्लोराइड, जो एक एंटीहिस्टामिन है और पोटेंट एंटीहिस्टामिन है, जो एंटी एलर्जी का काम करता है।
क्योंकि इसके अंदर होता है साइप्रोहेप्टाडीन। साइप्रोहेप्टाडीन एक एंटीहिस्टामिन है। अगर आपकी त्वचा पे किसी भी प्रकार के चक्के पड़ गए हैं, पित्त हो गया, तो वहाँ पे भी ये बहुत अच्छा काम करेगा cypon syrup. अगर cypon syrup के इस तरह के फ़ायदे हैं तो नुकसान भी हो सकते हैं। तो सबसे पहला नुकसान होता है कि cypon syrup को लेने से आपका मोटापा बढ़ सकता है। ये एक गंभीर समस्या है। साथ के साथ आपको माउथ ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसको लेने से आपके मुंह के अंदर ड्राइनेस आ सकती है। साथ के साथ सर दर्द हो सकता है और आपके आंखों के सामने धुंधलापन भी आ सकता है। इस प्रकार की प्रॉब्लम भी आ सकती है और साथ के साथ ड्राउजीनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको नींद आ सकती है इसको लेने से, ये भी प्रॉब्लम होती है। Cypon syrup के ऊपर ही लिखा हुआ है, some person may feel drowsy with first dose of Cypon syrup. If this happen they should not drive vehicle and heavy machinery. तो इसके ऊपर ही, cypon syrup के ऊपर ही मेंशन है कि इसको लेने से आपको नींद आ सकती है, आपको किसी भी तरह के वाहन को चलाने से बचना चाहिए या किसी भी प्रकार की हैवी मशीनरी को चलाने से बचना चाहिए। तो इस प्रकार का भी इसको साइड इफेक्ट हो सकता है। अगर इस cypon syrup को आप बच्चों को देते हैं तो आप रेगुलर देने से बचें। इसको एक टाइम दो या चार दिन या दस दिन के लिए आप दे सकते हो। इसको किसी भी प्रकार की रेगुलर डोज में ना दें। अब बात करते हैं इसकी डोज की। cypon syrup की डोज क्या होती है? अगर आपको बच्चों में देनी है तो पाँच M L B D dose दो टाइम दे सकते हैं, और अगर आपको एडल्ट में देनी है तो दस एम एल की डोज दो बार दे सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, cypon syrup की जो कॉम्पोजिशन है वो तीन चीज़ों से मिलकर बनी हुई है। ये इसको कंप्लीट पैकेज बनाते हैं, लेकिन इसका प्रयोग रेगुलर डोज में ना करें, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट आता है, आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे मेरा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you, धन्यवाद।